अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक सस्पेंस बना हुआ था कि फ़रवरी से saudi arabia का ट्रैवल गाइडलाइन क्या होगा, क्योंकि कई न्यूज़ सोर्सेज से ये पता चल रहा था कि फरवरी फर्स्ट से बिना बूस्टर डोज का saudi arabia में कोई नहीं आ सकता। हालांकि ये चीज़ तो हुआ नहीं, लेकिन जो ट्रैवल गाइडलाइन है saudi arabia का वो चेंज हुआ है। GACA ने नया एडवाइजरी ऑलरेडी जारी कर दिया है सारे एयरलाइंस को, और सऊदी एयरलाइंस ने भी अपना जो ट्रैवल गाइडलाइन है वो अपडेट कर लिया है। 9 फरवरी से ये नया गाइडलाइन को फॉलो किया जाएगा। क्या है, क्या क्या चेंजेस हुआ है, आइए मैं आप लोगों को डिटेल में बताता हूँ। saudi arabia में इस वक्त वही लोग आ सकते हैं जिनका तवक्कलना में इम्यून शो करेगा। अब तवक्कलना में इम्यून किनका शो करेगा? जिन्होंने 2 डोज का वैक्सीन ले लिया है, वो वैक्सीन जो या तो saudi arabia से अप्रूव्ड है या फिर WHO से अप्रूव्ड है। इसके अलावा अगर आपका सेकेंड डोज का वैक्सीन का डेट 8 महीने से ज़्यादा हो गया और आपने बूस्टर डोज नहीं लिया है तो फिर आपका तवक्कलना में इम्यून शो नहीं करेगा। जिन्होंने भी 2 डोज का वैक्सीन ले लिया है, इसके अलावा बूस्टर डोज भी ले लिया है, उनका तवक्कलना में इम्यून शो करेगा, वो लोग आ सकते हैं। यानी जो लोग वैक्सीनेटेड हैं सिर्फ वही आ सकते हैं saudi arabia में, जो लोग नॉन वैक्सीनेटेड हैं वो नहीं आ सकते। ये था पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन, जो भी saudi arabia आएंगे उनको 48 घंटा पहले का एक नेगेटिव पीसीआर टेस्ट रिपोर्ट लाना पड़ेगा। यानी जो भी कंट्री से आप saudi arabia आ रहे हैं, saudi arabia जब आप पहुंचेंगे उस समय 48 घंटा क्रॉस नहीं होना चाहिए आपका पीसीआर टेस्ट का रिपोर्ट का। इससे पहले 72 घंटा तक का पीसीआर रिपोर्ट अप्रूव्ड था, लेकिन अब नए गाइडलाइन में सिर्फ 48 घंटा पहले ही आप करा सकते हो। पीसीआर टेस्ट में एक और ऑप्शन आपको मिलेगा, अभी आप रैपिड पीसीआर टेस्ट करा के भी आ सकते हैं। हालांकि रैपिड पीसीआर टेस्ट का चार्जेस ज़्यादा है और इसका रिपोर्ट आपको 1 से 1.5 घंटे में मिल जाता है। यानी भले ही आपका पैसा ज़्यादा लग रहा, लेकिन आपका समय बचेगा। अगर आपका सफ़र लंबा है, 48 घंटे में आप नहीं पहुंच पा रहे हो saudi arabia, तो जो भी एयरपोर्ट से आप सऊदी के लिए फ़्लाइट लोगे उस एयरपोर्ट में पहले जाओ, वहाँ पे रैपिड टेस्ट करा लीजिए पीसीआर का, नेगेटिव रिपोर्ट लेके आप फ्लाई कर सकते हो। इसके अलावा saudi arabia आने से 72 घंटा पहले आपको मुकीम रजिस्ट्रेशन करना है, तभी आप आ सकते हो। इसके अलावा आपका वैक्सीन सर्टिफिकेट्स, तवक्कलना, सेहाती, ये सब भी आपको लेके आना पड़ेगा। अगर आपका तवक्कलना या सेहाती ओपन नहीं हो पाता है तो इस केस में आपको एक्सेप्शन मिल जाता है, लेकिन saudi arabia पहुंचने से 8 घंटा पहले आपको तवक्कलना जो है डाउनलोड करना है। saudi arabia पहुंच के एयरपोर्ट में भी आप तवक्कलना में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
और जो लोग रेसिडेंट हैं, जिनके पास saudi arabia का इकामा है, सऊदी के बाहर उन्होंने वैक्सीन लिया है, उनको एमओएच के पोर्टल में अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ेगा, जिससे उनका तवक्कलना में इम्यून शो करेगा। ये रूल्स सबके लिए है, सिर्फ आठ या फिर आठ साल के जो छोटे बच्चे हैं उन पे इम्प्लीमेंट नहीं होगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोग को बता दूँ, जो लोग कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्टेड होकर रिकवर हुए हैं उनको भी वैक्सीन लेना ज़रूरी है। इससे पहले उनका स्टेटस एग्जेम्प्टेड बताता था तवक्कलना में, उनको एक्सेप्शन मिल जाता था, बट अब नहीं मिलेगा, उनको भी वैक्सीन का डोज लेना कंपलसरी है। अगर आपके साथ में बच्चे हैं, बारह साल या बारह साल से कम उम्र के बच्चों के लिए क्वारंटाइन मैंडेटरी नहीं है, लेकिन बारह साल के ऊपर जितने भी बच्चे हैं वो फुल्ली वैक्सीनेटेड होने चाहिए। अगर कोई बच्चा वैक्सीनेटेड नहीं है, वो अपने पेरेंट्स के साथ में आ रहे हैं, तो फिर उनको एक्सेप्शन मिल जाता है। अब हम बात करते हैं क्वारंटाइन की। तो जिन्होंने saudi arabia में दो डोज का वैक्सीन लिया है उनको कोई भी क्वारंटाइन पैकेज की ज़रूरत नहीं है। जिन्होंने saudi arabia में एटलीस्ट एक डोज का वैक्सीन लिया है उनको तीन दिन का क्वारंटाइन पैकेज लेना पड़ेगा। इसके अलावा जो लोग उमराह या फिर हज के वीज़ा में आएंगे और उन्होंने अगर saudi arabia के बाहर में वैक्सीन का डोज ले लिया है तो फिर उनको भी एक्सेप्शन मिलेगा, उनको तीन दिन का क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। saudi arabia जैसे आप पहुंचोगे आपको क्वारंटाइन होटल में जाना पड़ेगा। उसके बाद तीसरे दिन आपको एक पीसीआर टेस्ट कराना है, अगर रिपोर्ट में नेगेटिव आता है तो फिर आप अपने रूम में जा सकते हो। याद रखिए, जिन्होंने saudi arabia के बाहर में कंप्लीट डोज का वैक्सीन ले लिया है वो अगर उमरा या फिर हज का वीज़ा में आ रहे, सिर्फ उन्हीं का छूट मिलेगा, दो दिन क्वारंटाइन कम रहना पड़ेगा। बाकी जो भी लोग आएंगे उनको पाँच दिन का क्वारंटाइन रहना पड़ेगा। saudi arabia आने के बाद फर्स्ट डे उनका एक पीसीआर टेस्ट होगा, उसके बाद पाँचवें दिन भी एक पीसीआर टेस्ट होगा। रिपोर्ट में अगर नेगेटिव आता है तो फिर उनको छोड़ दिया जाएगा। इनकेस अगर किसी का रिपोर्ट पाँचवें दिन पॉजिटिव आता है तो फिर उनको दस दिन और क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, क्योंकि रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने कहा था जो लोग saudi arabia के अंदर में कंप्लीट डोज का वैक्सीन लेंगे और वो अगर कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जाते हैं तो फिर उनके लिए क्वारंटाइन जो है सात दिन का होगा। वहीं पे जो लोग saudi arabia के बाहर में वैक्सीन का डोज लिए हैं और वो अगर कोविड पॉजिटिव होते हैं तो फिर उन लोगों को दस दिन क्वारंटाइन में रहना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्पेशल छूट उन लोगों को मिलेगा जो लोग saudi arabia के अंदर में वैक्सीन का डोज लिए हैं या फिर उमराह या फिर हज का वीज़ा में आएंगे। इसके अलावा नौ फरवरी से सऊदी सिटीजन्स के लिए एक रूल मैंडेटरी होगा, बिना बूस्टर डोज का वो saudi arabia के बाहर ट्रैवल नहीं कर सकते। वो लोग ट्रैवल नहीं कर सकते जिन्होंने सेकेंड डोज का वैक्सीन ले लिया है और तीन महीना क्रॉस हो चुका है, बूस्टर डोज नहीं लिया है। ये रूल अभी सिर्फ सऊदी सिटीजन के लिए लागू हुआ है, रेसिडेंट खारजी लोगों के लिए अभी तक नहीं हुआ है। दोस्तों, इसके अलावा आपको ये भी जानना जरूरी है, इस वक्त saudi arabia ने दो कैटेगरी बनाया है बैन कंट्री का। एक कैटेगरी जाने का, और एक कैटेगरी आने का। तो इंडिया जो है सऊदी अरबिया से जाने का अभी भी बैन कंट्री का लिस्ट में है, इंडिया से सऊदी अरबिया आने का बैन कंट्री का लिस्ट में इंडिया नहीं है और वो रूल अभी भी लागू है। यहाँ के सरकार ने यहाँ के सिटीजन्स को मना किया है हाई रिस्क वाले कंट्री में सफ़र करने के लिए, जिसमें इंडिया भी शामिल है। यही है दोस्तों सऊदी अरबिया का नया ट्रैवल गाइडलाइन जो नाइन्थ फरवरी से लागू होगा। इसके अलावा भी आपको कोई डाउट है आप मुझे ट्विटर या फिर इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा। जब भी कोई इशू को मैं हाईलाइट करता हूँ ट्विटर में, आप लोग भी उसमें रीट्वीट किया करिए ताकि उस पर रिस्पॉन्स जल्दी आए। उम्मीद करूँगा वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.